आइए ओएनजीसी की बात करनी है। पूजा हमारे साथ तैयार, मंडे को आएंगे इसके नंबर्स। पूजा बताएं क्या एक्सपेक्ट करें?
ओएनजीसी से नंबर्स कमजोर आ सकते हैं क्योंकि पिछले तीन महीने में हमने देखा कि कच्चे तेल में भी ऑन एवरेज अगर देखें तो करीब करीब आठ परसेंट टूटा, तो उसका एक नतीजों पर भी असर देखने को मिल सकता है। कंपनी के रियलाइजेशन घटेंगे, ग्रॉस क्रूड रियलाइजेशन जो है वो अस्सी रुपए प्रति बैरल डॉलर का असर पड़ सकता है। इसके अलावा वॉल्यूम्स में हल्की बढ़त पर कुल ट्रेंड कमजोर रहेगा और नेचुरल गैस सेल्स वॉल्यूम में दो परसेंट की हल्की बढ़त रहेगी, लेकिन क्रूड ऑयल सेल्स वॉल्यूम सपाट रहने का अनुमान है। अगर नॉन एडजस्टेड बेसिस पर देखें तो आय में चार परसेंट की बढ़त का अनुमान है। कामकाजी मुनाफा ग्यारह परसेंट बढ़ा रहेगा, मार्जिन अड़तालीस पॉइंट एक परसेंट से बढ़कर इक्यावन परसेंट रह सकते हैं और मुनाफे में चौंतीस परसेंट की बढ़त रहेगी। लेकिन अगर एडजस्टेड फ्रंट पर बात करें तो मार्जिन जो है, अगर इसमें एक्सप्लोरेशन और सर्वे कॉस्ट को हटा दे तो उसके बाद मार्जिन जो है वो चौवन पॉइंट दो परसेंट के पास देखने को मिल सकता है। तो कुल मिलाकर बात करें नतीजे कमजोर आने की उम्मीद है ओएनजीसी से। नजर रखें एक्सप्लोरेशन प्लान्स पर, कैपेक्स पर कितना खर्च करती है उसको लेकर क्या कमेंट्री आती है इस पर नजर रहेगी, और कच्चे तेल के दाम को लेकर ऑयल प्राइसेस पर क्या आउटलुक होता है मैनेजमेंट का, इस पर भी फोकस रहेगा।
ओएनजीसी इस पर रखेंगे नजर, देखते हैं कैसे इसके नंबर्स आते हुए दिखेंगे। सुमित जी एक बार चार्ट पर भी राय दे दें सर ओएनजीसी के दो सौ साठ, दो सौ बासठ के लेवल पर।
दीपांशु एकदम चार्ट्स के ऊपर देखते हैं तो टेक्निकली ये पिछले कई हफ्तों से गिरावट दिखा रहा है। बाउंस बैक आते हैं बीच में एक एक दो दो तीन तीन दिन के, बट वो वापस से सेलिंग में कन्वर्ट हो जाते हैं। अभी इमीडिएट अगर लेवल्स का बात करें तो स्टॉक का जो नीचे में चार्ट्स पे सपोर्ट है दो सौ पचास, दो सौ चौवन के पास है, दो सौ पचास, दो सौ चौवन, और ऊपर में जो रेजिस्टेंस है दो सौ सत्तर, दो सौ पचहत्तर के पास है, यानी दो सौ पचास का सपोर्ट है, दो सौ पचहत्तर का रेजिस्टेंस है। इधर साइड ब्रेकआउट इसके अंदर मूव देखने को मिलेगा। मेरे हिसाब से सपोर्ट होल्ड करना चाहिए और ऊपर का बाउंस जल्दी इसके अंदर देखने को मिलना चाहिए।
ओके, तो ये है आपके लिए ओएनजीसी जहां पर हम रखेंगे नजर, एक्शन में आएगा नंबर्स मंडे को।